सोसल मीडिया पर आए दनों कई वीडियो जैसे होते हैं जो दिल को छूजाते हैं ऐसा ही एक वीडियो सोसल मीडिया पर बहुत तेजी से बारल हो रहा है इसमें एक छोटी जी बच्ची भोजपुरी गाना गाती नजरा रही है इस गाने को बच्ची ने अपने माता पिता को समर्पित गीत गाया है सोसल मीडिया पर बारल हो रहे इस गाने को सुनकर कई लोग भाव हो रहे हैं तो कई लोग इस बच्ची की बहुत तारीफ कर रहे हैं बच्ची के गाने का वीडियो तेजी से सोसल मीडिया पर बारल हो रहा है आप भी सुनिए इस छोटी सी बच्ची का गीत कर जाना कोबो माई बाबू के भराई हो कोखिया के पीजारा के सुगाना बानाई के कोखिया के पीजारा के सुगाना बानाई के सोही सोही बीडा दिहली तो हके जाना बानाई हो कारा जाना कोबो माई बाबू के भराई हो कारा जाना कोबो माई बाबू के भराई हो फोटो ही लोगोरी आमे दिना बाबू जारे ली तो हरा के सुट बूट कोही से ले आबे ली फोटो ही लोगोरी आमे दिना बाबू जारे ली तो हरा के सुट बूट कोही से ले आबे ली पीये ले पसीना तो हके बेरी या डुलाई हो करा जाना कोबो माई बाबू के भराई हो खबरों के मताबिक के वीडियो बताया जारा है की सदर पर खंट के भटबलिया गाउं के एक साधान परिबार की बच्ची है जिसकी पहचान सेवानी कुमारी नाम से हुई है वहीं उसके पिता का नाम गोपाल कुमार है सोसल मीडिया पर बारल हो रहे सेवानी के गाने को लोग खूब पसंद कर रहे हैं इस वीडियो को सेर किया है अबनी सनन्ने जो आईएस अधीकारी है और उनने लिखा है कि माँबाप का कर्ज कभी चुकाया नहीं जा सकता भूचपुरी में भावपूर टस्तुती सोसल मीडिया पर बारल हो रहे वीडियो के वीडियो में छात्रा को आप भूचपुरी गाना गाते देख सकते हैं माता-पिता के बलिदान के बारे में गीत गाते हुए देखा जा सकता है लोग इसे देखकर भावपूर रहे हैं और इस बच्ची की तारीप कर रहे हैं चात्रा ने इस बारे में गाया कि माता-पिता आपने बच्चों को सर्वुत्तम जीवन जीने के लिए कितना खुछ करते हैं कैसे उनका कज कभी नहीं चुकाया जा सकता अगर आपने इस गाने को गौर से सुना है तो आपको ऐसे सब्द मिलेंगे कि जो दिल को छूते हैं इतनी सुरीली आब आज आपको एमोशनल कर देगी ए छोटी सी बच्ची का वीडियो सोसल मीडिया पर बहुत तेजी से बारल हो रहा है और लोग खुब पसंद कर रहे हैं और अभी तक करेब डेड़ लाख लोग इस वीडियो को देख चुके हैं दोस्तों अभी के लिए तना ही देश दुनिया आई तो आम खबरों के लिए बने रही हैं इंडिया स्पेसल के साथ और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फ्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें